दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online ADDA for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे T G T P G T exam date के बारे में। टीजीटी पीजीटी की परीक्षा की तारीख के साथ सरकारी नौकरी, इसके अलावा प्राथमिक शिक्षकों को लेकर एक बड़े आदेश के बारे में, जहां पे पचास वर्ष के अंदर जबरन रिटायरमेंट को लेकर अब प्राथमिक शिक्षा विभाग के अंदर भी लागू कर दिया गया है, जिसको लेकर यहां से जो पूरा का पूरा आदेश है वो जारी हो चुका है। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को online ADDA for study channel के माध्यम से सबसे पहले मिलती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के बारे में। आज सुबह से ही टीजीटी पीजीटी को लेकर काफ़ी ज़्यादा छात्रों के अंदर उहापोह की स्थिति देखने के लिए मिली, जब समाचार पत्रों के अंदर दावा कर दिया गया कि टीजीटी पीजीटी की परीक्षा अगस्त में होने वाली है। यहाँ पे अगर बात की जाए तो छब्बीस सात दो हज़ार बाईस की तारीख में आज अमेठी के अंदर एक समाचार पत्र के माध्यम से जानकारी दी गई कि चार केंद्रों पर टीजीटी व पीजीटी की परीक्षा होगी। अगस्त में अलग अलग तारीखों पर दो पालियों परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। नीचे यह भी बताया गया कि अगस्त माह के अंदर प्रस्तावित उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की टीजीटी और पीजीटी की परीक्षा की तारीखों को लेकर एक डिग्री व तीन इंटर कॉलेजों के अंदर देखने के लिए मिलेगी। सचिव से निर्देश मिलने के बाद जिला प्रशासन ने आवंटन की जो प्रक्रिया वो शुरू कर दी है। इसको लेकर बहुत सारे सवाल खड़े हुए थे, लेकिन असल में मामला ये था कि चयन बोर्ड के माध्यम से टीजीटी पीजीटी के परीक्षा केंद्र बनाए जाने का काम शुरू कर दिया गया था। उसी परीक्षा केंद्रों के काम को देखते हुए यहाँ पर डीआईओएस के माध्यम से जानकारी दे दी गई कि टीजीटी पीजीटी की जो परीक्षा है वो अगस्त में होने वाली है। लेकिन अगर चयन बोर्ड की माने तो टीजीटी पीजीटी परीक्षा को लेकर अगस्त में कराए जाने का कोई भी कार्यक्रम नहीं है। समाचार पत्रों के माध्यम से दी गई तारीखें पूरे तरीके से गलत हैं। ना अगस्त के अंदर ये परीक्षा होने वाली और ना ही इस प्रकार की कोई चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से हुई मुलाकात के क्रम में यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। अगर बात की जाए टीजीटी पीजीटी विज्ञापन वर्ष दो हज़ार बाईस की परीक्षा की तारीखें घोषणा को लेकर चयन बोर्ड के द्वारा कर दी गई है। यह सूचना पूरे तरीके से भ्रामक है एवं तथ्यहीन है। इसका आप लोगों को झूठ का पुलिंदा बनाकर आप फेंक सकते हैं कचरे डब्बे के अंदर, क्योंकि यहाँ पे आप सभी के सामने जानकारी लिखी हुई है कि टीजीटी और पीजीटी भर्ती को लेकर माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से फोनिक वार्ता के क्रम में यह मांग रखी गई थी कि टीजीटी पीजीटी विज्ञापन वर्ष दो हज़ार बाईस की परीक्षा की घोषणा की जो जानकारी है वो उत्तर प्रदेश के समस्त अभ्यर्थियों को कम से कम दो महीने पहले दी जाए और चयन बोर्ड के द्वारा एक विज्ञप्ति जारी कर देनी चाहिए, जिससे कि आदरणीय चेयरमैन महोदय चयन बोर्ड से सहमति व्यक्त भी की थी। इसलिए आप इस मुद्दे को लेकर पूरे तरीके से समझ लें कि जो जानकारी सोशल मीडिया या फिर अगर बात की जाए समाचार पत्रों में निकली है वो गलत है। अगस्त के अंदर आपकी परीक्षा नहीं करवाई जाएगी।
उसी को लेकर नीचे जानकारी देखने के लिए मिलती है कि साठ दिन पहले अगर आपको जानकारी मिलती है तो T G T P G T की जो ऑफिशियल तरीके से आप सभी की जो तारीखें होंगी वो अक्टूबर और नवंबर महीने के अंदर देखने के लिए मिलने वाली हैं। इन शॉर्ट अगर कहा जाए तो पंद्रह अक्टूबर के बाद ही आपकी जो परीक्षा है वो होगी। इस बात पे पूरे तरीके से मोहर लग चुकी है। अब आपको इस बात को लेकर ज़्यादा परेशान और फालतू के वीडियोस देखने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि परीक्षा की तारीख को लेकर हर मिनट में बहुत सारे वीडियोस आपके सामने आएंगे। लेकिन online Adda for study channel वही जानकारी आपको देगा जो कि ऑथेंटिक होगी और रियल भी होगी। तो T G T P G T परीक्षा पंद्रह अक्टूबर के बाद ही होगी, उससे पहले होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें, साथ ही शेयर कर दें। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है सरकारी नौकरी और इसके अलावा प्राथमिक शिक्षकों के पचास वर्ष के जबरन रिटायरमेंट के बारे में। दोस्तों आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर पचास वर्ष में रिटायरमेंट किए जाने को लेकर समय समय पर आदेश जारी होते हैं। हाल ही में पाँच जुलाई दो हज़ार बाईस को एक आदेश जारी हुआ था जो कि शासन की तरफ से था। शासन ने कहा था कि उत्तर प्रदेश के सभी विभागों के अंदर काम करने वाले पचास वर्ष से ऊपर के कर्मचारियों की स्क्रीनिंग की जाएगी। इस स्क्रीनिंग के अंदर जो भी यहाँ पे मिलते हैं उनको यहाँ से जबरन रिटायरमेंट दे दिया जाएगा। कुछ यहाँ पे क्राइटेरिया भी होता है, हालांकि इसको लेकर हंड्रेड परसेंट ये लागू होगा कि नहीं इसकी कोई गारंटी नहीं है। पहला भ्रष्ट होना, दूसरा वो अपनी कार्य क्षमता के अनुसार कार्य न करना, तीसरा उनको कोई बीमारी होना, चौथा उनके माध्यम से ये बताया गया था कि अपने काम के प्रति ईमानदार न होना, और भी अलग अलग प्रकार की जानकारियाँ समय समय पर आती रही हैं। सरकार ने कोई लिस्ट बनाकर नहीं दी है, ये जानकारी जो समाचार पत्रों में आती है वही मैंने आपको दे दी है। अगर बात की जाए आज की तारीख में आदेश को लेकर तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी के सामने आदेश देखने के लिए मिल जाएगा। पहले आप तारीख को देख लें, छब्बीस सात दो हज़ार बाईस की ये तारीख मतलब कि आज की है। समस्त खंड शिक्षा अधिकारी जनपद अगर बात की जाए सहारनपुर को लेकर यहाँ से जारी किया जाता है। विषय आप सभी के सामने ये है कि सरकारी कर्मचारी की अनिवार्य सेवानिवृत्त हेतु स्क्रीनिंग की जाने के संबंध में निर्देश दिए गए हैं। नीचे लिखा हुआ है कि जिला अधिकारी सहारनपुर के पत्र, ये ये लिखा हुआ है। इसके अलावा उन्नीस जुलाई दो हज़ार बाईस के संदर्भ ग्रहण करना सुनिश्चित सुनिश्चित करें, जिसके अनुसार जिला अधिकारी सहारनपुर महोदय द्वारा मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन कार्मिक विभाग वन के माध्यम से पाँच जुलाई दो हज़ार बाईस के माध्यम से सरकारी सेवाओं में दक्षता सुनिश्चित करने के लिए सरकारी कर्मचारियों की अनिवार्य सेवानिवृत्त हेतु स्क्रीनिंग किए जाने के विषयगत प्रकरण में यहाँ से कहीं ना कहीं जो निर्देश हैं वो किए गए हैं। तत्क्रम में संदर्भित पत्र की छाया प्रति इस पत्र को संकलन करने को निर्देशित किया जाता है और उल्लेखित बिंदुओं के अनुसार अपने विकास क्षेत्र के अंदर परिषदीयों के विद्यालय में कार्य करने वाले अध्यापकों के संबंध में कार्रवाई करना सुनिश्चित करें। परिषदीय विद्यालय कौन से होते हैं? प्राथमिक विद्यालय, बेसिक के विद्यालय, उसके अंदर काम कौन करते हैं? अध्यापक करते हैं। अध्यापक कौन से होते हैं? प्राथमिक विद्यालय वाले अध्यापक। अब इनको लेकर भी यहाँ से अनिवार्य सेवानिवृत्त के बारे में जो कार्रवाई है वो शुरू कर दी गई है।
तो इसका मतलब साफ है कि अगर प्राथमिक के अंदर ऐसा हो रहा है तो ये आपको जूनियर में भी देखने के लिए मिलेगा, टी जी टी में भी देखने के लिए मिलेगा और एल टी में भी देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि सरकार ने तो पाँच जुलाई दो हज़ार बाईस को शासन आदेश पूरे ज़िले के लिए नहीं, पूरे के पूरे राज्य के लिए जारी किया था। और हर विभाग के सरकारी कर्मचारी, सरकारी कर्मचारी का मतलब ही यही होता है कि सरकार के अंडर में आने वाले हर एक वो सरकारी कर्मचारी पचास वर्ष की सेवानिवृत्ति को लेकर, जो कि जबरन रिटायरमेंट हम कहते हैं, उसमें आप सभी उसके अंडर में आएंगे। लेकिन कुछ क्राइटेरिया होगा जिसको लेकर मैंने स्टार्टिंग में जिक्र कर दिया है। आज के इस आदेश को अगर देखा जाए तो उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि परिषदीय विद्यालयों के अंदर कार्य करने वाले अध्यापकों की जो स्क्रीनिंग है वो की जाएगी, जिसको लेकर निर्देश आज की ही तारीख में दे दिए गए हैं। बाकी इसके बारे में आप क्या समझते हैं कमेंट करके बताएं। बात कर ली जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। एक तरफ तो शिक्षक भर्ती नहीं आ रही, दूसरी तरफ रिटायरमेंट की भी उम्र आप सभी के सामने आ चुकी है। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती मतलब कि सुपर टी ई टी के विज्ञापन के लिए छात्रों ने लगातार मांग रखी, लगातार सब प्रयास किए गए, लेकिन अभी तक भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हुआ। चुनाव के बाद से लगभग सात महीने निकल गए, अभी तक भर्ती के बारे में सरकार की तरफ से कोई भी आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। अब इसी को ध्यान में रखते हुए छात्रों के माध्यम से जो आगाज है वो शुरू कर दिया गया है। अगर बात की जाए यहाँ से अभ्यर्थियों के माध्यम से जिले वाइज अलग अलग अभ्यर्थियों से मिलकर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करने के लिए जो मांग है वो शुरू कर दी गई है। अगर बात की जाए इमेजेस के माध्यम से आप देख पा रहे हैं अभ्यर्थी अलग अलग कोचिंग संस्थानों के अंदर जाकर छात्रों को मोटिवेट कर रहे हैं कि कोचिंग में बैठने से भर्ती नहीं आएगी जब तक आप ज़मीनी स्तर पर अपनी मांग नहीं रखेंगे सरकार के सामने, क्योंकि लगातार काफ़ी लंबा समय बीत चुका है, चुनाव भी निकल गए, चुनाव के बाद सात महीने निकल गए, लेकिन भर्ती कब आएगी इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। अभ्यर्थियों का प्रयास है कि इस बार की जो धरना प्रदर्शन देखने के लिए मिले वो पंद्रह अगस्त के बाद हो। पंद्रह अगस्त के बाद होने वाले इन धरना प्रदर्शनों के अंदर छात्रों के माध्यम से पुरजोर विरोध किया जाए सरकार को लेकर, सरकार की नीतियों के बारे में, खासकर प्राथमिक शिक्षक भर्ती के संबंध में, क्योंकि धीरे धीरे चार साल का समय हो चुका है, भर्तियां तो बहुत सारी आ गई लेकिन अभी तक भर्ती नहीं आई है, तो वो है प्राथमिक शिक्षक भर्ती। इसी के संबंध में पंद्रह अगस्त को आप सभी को धरना प्रदर्शन देखने के लिए मिलेगा, पंद्रह अगस्त के बाद। माफ़ कीजिए, वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।